हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। तो नेक्स्ट जो है हमने leaf bases की forms स्टडी करनी थी, एम्प्लेक्सिकल और sheathing, auriculate, connate और ligulate. ठीक है, तो पहले एम्प्लेक्सिकल पढ़ते हैं। इसमें लीफ की जो बेस होगी ना वो फ्लैट होगी और वो क्लैस्प होगी, मतलब कि बेसिकली क्लैस्प जो है हम हुक नुमा साख को कहते हैं। ठीक है, तो वो हुक की शक्ल में मुड़ी हुई होगी स्टेम के गिर्द उसके नोड पे। इसकी एग्जांपल में फैनल आ जाता है। ठीक है, तो इस सारे में हमने क्या देखा कि जो लीफ की बेस है वो फ्लैट है और वो हुक की तरह मुड़ी हुई है स्टेम के गिर्द। ठीक है, और उसके नोड के ऊपर leaf base फ्लैट है और वो हुक की शक्ल में मुड़ी हुई है उसकी स्टेम के गिर्द और इसकी एग्जांपल में उसकी नोड के ऊपर। ठीक है, और इसकी एग्जांपल में फैनल आ जाता है। sheathing क्या होगी इस केस में, जो leaf base होगी ना वो ट्यूबुलर शीथ बनाएगी। ठीक है, और ये जो शीथ है ये सराउंड कर रही होगी लोअर हाफ को इंटरनोड के। तो leaf base इसमें ट्यूबुलर शीथ बनाएगी और ये ट्यूबुलर शीथ इंटरनोड के लोअर हाफ को, ठीक है, उसका जो लोअर पोर्शन है उसके हाफ को कवर कर रही होगी। और जो लीफ है बहुत सी ग्रासेस के जैसा कि वीट, मेज वगैरह इसकी एग्जांपल है। तो leaf base ने इसमें ट्यूबुलर शीथ बनाया जिसने इंटरनोड के लोअर हाफ को कवर किया। इसकी एग्जांपल में ग्रासेस आ जाती हैं जैसे कि वीट और मेज। उसके बाद है auriculate. इसमें क्या होगा कि दो लोब्स होंगे लैमिना की बेस के जो कि पार्शली इनक्लोज करेंगे स्टेम को उसकी नोड पे। इसकी एग्जांपल में आ जाता है कैलोट्रोपस। ठीक है, तो इसमें लीफ की, तो इसमें क्या सीन है auriculate में, इसमें जो मतलब लीफ का लैमिना है ना उसकी बेस के दो लोब्स हैं जिन्होंने स्टेम को इनक्लोज किया। इसकी एग्जांपल में कैलोट्रोपिस आ जाता है। उसके बाद है connate. इसमें जो बेसिस हैं दो अपोजिट लीव्स की वो एक दूसरे से मिल जाएंगी और जुड़ जाएंगी। ठीक है, connate में दो अपोजिट लीव्स की बेसिस मिल जाएंगी और जुड़ जाएंगी और इसकी एग्जांपल में जीनिया आता है। उसके बाद है ligulate. इस केस में क्या होगा कि हेयर लाइक या फिर मेम्ब्रेन लाइक आउट ग्रोथ जो है जंक्शन पे होगी लैमिना की, जहाँ से लैमिना जुड़ रहा होगा ना, ठीक है, जो उसका जंक्शन पॉइंट होगा वहाँ पे एक हेयर लाइक या मेम्ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर होगा जिसे ligulate कहेंगे। ठीक है, इसकी एग्जांपल में राइस, वीट और शुगर केन आ जाता है। तो लैमिना के जंक्शन पे एक हेयर लाइक या मेम्ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर होगा जिसे ligulate कहेंगे। इसकी एग्जांपल में राइस, वीट और शुगर केन आ जाता है। उसके बाद लीव्स की सरफेसेस हम स्टडी करते हैं। हेयरी में जो लीफ है वो हेयर से कवर्ड होगा। ठीक है, इसकी एग्जांपल में रेडिश आ जाता है। आपको बालनुमा साख्त मूली पे अक्सर देखने को मिलेगी। प्रिकली में इसमें लीव्स पे प्रिकल्स होंगे जैसा कि रोज़। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।